हाय दोस्तों, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon, Jaipur Doorbeen hospital. दोस्तों बात करते हैं गले में खराश, गले में प्रॉब्लम, जो एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। बट दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे ऐसे अनेक ENT से रिलेटेड उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको दोस्तों समय-समय पे मिलता रहे। तो चलो बात करते हैं दोस्तों गले में खराश और Sore throat. दोस्तों सबसे पहले ये जानना है क्या है गले में खराश और Sore throat. दोस्तों जैसा आपको पता है कभी ना कभी हम सब गले में कभी ना कभी इस प्रॉब्लम से ग्रसित होते हैं। गले में खराश that means the sore throat, that means जिसके जो कॉमन जो लक्षण है वो है आपको जो गले के अंदर आपको रिकरेंट जो है वो पेन होना, आपकी आवाज़ में भारीपन होना, और इसके अलावा जो है आपको बहुत बार गले में जो है बार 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 गले को क्लीन करना, जिसको अपन हॉकिंग लाइक जैसे <clears throat> यूँ यूँ पेशेंट जो है बार बार करता है। एंड बहुत बार पेशेंट को जो है वो फीवर और बहुत बार जो है उसको खांसी और लगातार जो है वो उसको थ्रोट में लगता है कि समथिंग कुछ स्टक है, कुछ ना कुछ जो है थ्रोट में जो है स्टक हो रखा है, चिपक रहा है। सो ये this is the sore throat और गले में खराश की जो प्रॉब्लम है उसके कॉमन लक्षण हैं। दोस्तों बात करते हैं क्यों गले में खराश होती है, क्या उसके कारण है। दोस्तों अगर कारण की बात करते हैं तो जो गले में खराश के जो कारण हैं उसको हम बहुत सारे कारण होते हैं उसको डिवाइड करते हैं। बहुत बार क्या है ये प्रॉब्लम वायरल भी होती है, बहुत बार ये बैक्टीरियल भी होती है, बहुत बार एलर्जी के कारण भी होता है, और बहुत बार क्या होता है कि कोई एनाटॉमिकल डिसऑर्डर होता है, ऑक्यूपेशन से रिलेटेड भी होता है। दोस्तों बात करते हैं वायरल। अगर आपको वायरल जो है वो गले में प्रॉब्लम वायरस के कारण, इन्फेक्शन के कारण है, सो उसमें दोस्तों हमारे को छींके आना, बार-बार जो है वो गले, गले के अंदर जो है क्लीन करना है और फीवर आना है, ये कॉमन जो है कोल्ड के जो सिम्टम्स आपको बहुत अत्यधिक मात्रा में मिलते हैं। दोस्तों सेम ये प्रॉब्लम अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण है तो आपको प्रीडोमिनेंट जो प्रॉब्लम होगी वो हाई ग्रेड फीवर और थ्रोट पेन होगा और आपको स्वॉलो करते टाइम पे पेन होगा, हमें कोई भी चीज़ स्वॉलो करेंगे तो पेन होगा। सो, सो दोस्तों ये लक्षण है जिससे हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि ये वायरल Sore throat है या बैक्टीरियल Sore throat है। आ, दूसरा दोस्तों एक कॉमन रीज़न है एलर्जी। एलर्जी का दोस्तों अगर आपको Sore throat या गले में प्रॉब्लम होता है वो आपको पर्टिकुलर किसी एक वेदर में अफेक्ट होता है। वो जब एक महीने का, डेढ़ महीने का या दो महीने का टाइम है, उस वेदर में पेशेंट को पार्टिकुलरली सेम बार-बार जो है गले के अंदर जो है खांसी आना है, छींकना है, कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स आना है, हेडेक होना है, बार-बार गले को क्लीन करना है, ये सिम्टम्स उसको, so that is the allergic sore throat.
फोर्थ जो इसका जो है रीजन है दोस्तों, ये है ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन से रिलेटेड भी दोस्तों बहुत बार प्रॉब्लम होती है। दोस्तों जैसा आपने देखा बहुत बार बहुत सारे लोगों को एक्सेसिव वोकल यूज होता है, यानी उनको टीचिंग करना होता है, सिंगिंग करना होता है, या बहुत सारे जो है उनको जो है वो लेक्चर्स देने होते हैं, तो उन सब के कारण भी जो है हम जब एक्सेसिव जो है वोकल कॉर्ड का यूज लेते हैं उसके कारण भी जो है गले में खराश रहती है। बहुत सारे पेशेंट्स को क्या है एसिडिटी रहती है, एसिडिटी भी एक one of a important reason for the sore throat. इसके अलावा बहुत बार जो है आपको जो है कोल्ड जब पेशेंट को रहता है, साइनोसाइटिस रहता है, सो साइनस की जो आ, नाक के पीछे जो है फ्लूइड ट्रिकल करता है, उसके कारण भी जो है कंटिन्यू हमारे को Sore throat और बार बार गला ख़राब होने के सिम्टम्स आते हैं। सो दोस्तों ये है मल्टीपल रीजन जिससे हमें ये पता लगता है कि इस कारण से हमें Sore throat है। दोस्तों बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की, अगर किसी को Sore throat है तो उससे कैसे मैनेज किया जाए। दोस्तों इनिशियली अगर आपको Sore throat है विद इन दो या चार दिन इनिशियली जो Sore throat का जो है उसको हम जो है होम रेमेडीज़ और कुछ जो हमारा जो है घरेलू उपचार है उससे भी मैनेज कर सकते हैं। आ, उसमें इनिशियली आपको जो है वो होम रेमेडीज़ में गार्गल्स है, ठीक है, गुनगुने पानी से हम गार्गल्स कर सकते हैं। हल्दी और जो है अदरक का जो है वो जिंजर का है वो उससे मिल्क में लेके वो भी ले सकते हैं, ठीक है ना। एंड बार बार हैंड वॉशिंग से और जो है ठंडी जो कोल्ड स्टफ्स हैं उनको अवॉइड करना चाहिए। अब दोस्तों अगर आपको चार या पाँच दिन से कंटिन्यू ये प्रॉब्लम है और इन सबसे रेस्पॉन्ड नहीं कर रही तो हमें चिकित्सक से सलाह लेनी चाहिए, डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों जब ऐसा पेशेंट डॉक्टर के पास आता है तो सबसे पहले उसका थ्रोट देखा जाता है एंड जो ENT सर्जन या फिजिशियन उसको ये डिफ्रेंशिएट करता है कि ये कोई बैक्टीरियल है, वायरल इन्फेक्शन है। बहुत बार क्या होता है कि थ्रोट चेक करने के बाद एक स्वाब लिया जाता है, उस स्वाब से ये पता लग जाता है कि हमारे थ्रोट में कौन सा टाइप का इन्फेक्शन है, कोई बैक्टीरियल है या वायरल है। एंड कॉन्सिक्वेंटली उसके बाद के अंदर जो है आपको कुछ एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं, कुछ एनाल्जेसिक दी जाती हैं, डिकंजेस्टेंट दिए जाते हैं, गार्गल्स दिए जाते हैं। आ, उनके माध्यम से जो वो इन्फेक्शन ठीक होता है और जब हमारे कल्चर या हमारे स्वाब की रिपोर्ट आती है तो हमें ये पता लग जाता है कि जो है हमें कौन सा बैक्टीरिया है या वायरल जिसके कारण हमारे को इन्फेक्शन है और पार्टिकुलरली इसको ट्रीट किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों जब पेशेंट को जब डॉक्टर चेक करता है तो हमें ये और पता लग जाता है कि भाई ये कोई एनाटॉमी जैसे nose में कोई डीएनएस तो नहीं है, नाक की हड्डी का कोई डेविएशन तो नहीं है, हमारे टॉन्सिल बढ़े हुए तो नहीं है, एडिनोइड्स बढ़े तो नहीं है, तो उसकी भी उचित सलाह दी जाती है जिससे आगे बार बार होने से उसको जो है वो रोका जा सके। सो दोस्तों ये है इसका जो है रिकरेंट जो है आपको बार बार Sore throat होता है उसका मैनेजमेंट। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों ये है कि जो चिकित्सक ने आपको जो ट्रीटमेंट दिया है उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट फॉलो करना चाहिए एंड आपको बहुत ज़्यादा बाहर का खाना अवॉइड करना चाहिए, चिल्ड जो चीज़ें हैं वो आपको अवॉइड करनी चाहिए। दोस्तों एक बहुत बड़ा जो प्रॉब्लम है जिसके कारण बार बार ये प्रॉब्लम होती है, स्मोकिंग। आपको स्मोकिंग की हैबिट अगर है तो वो आपको अवॉइड करना चाहिए। आपको नेजल एलर्जी है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाहिए जिससे नाक का गंदा पानी हमारे थ्रोट में नहीं जाए। एंड आपको ये जो हैबिट है गले को क्लीन करना, लाइक <clears throat> इस टाइप की ये जो हैबिट है ये बार बार हमें अवॉइड करनी चाहिए जिससे आगे हमारे को प्रॉब्लम नहीं हो। सो दोस्तों I I think this information regarding the sore throat और गले में जो प्रॉब्लम है, I think this is very useful for you and you can share this information to increase awareness in your society and family uh, against this problem. And इसके बावजूद आपको कोई क्वेश्चन है गले में खराश के रिगार्डिंग, गले के प्रॉब्लम के रिगार्डिंग, आप मेरे कमेंट बॉक्स पे जो है वो आप लिख सकते हो, डेफिनेटली उसका रिप्लाई मिलेगा। सो दोस्तों फॉर मोर इन्फॉर्मेशंस आप मेरे को इंस्टा पे भी रीच कर सकते हैं जिसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्टिव बॉक्स में है। Thank you.